भारत निकला ब्रिटेन का बाप, दिखा दिया अंग्रेजों के राजा को औकात। किसे कहते हैं वक्त बदलते देर नहीं लगती और वक्त का बार हर बार से खतरनाक होता है। वो जो ऐसा ही हाल ब्रिटेन का हो रहा है। कभी भारतीयों को अपने जूते की नोक पर रखने वाले ब्रिटेन को अब भारत ने उसकी असली औकात दिखा दी है। याद है कि भारत की नाराज़गी के डर से ब्रिटेन ने सदियों पुरानी अपनी परंपरा को भी बदल लिया है। जी हाँ, न्यूज़ शॉकिंग है लेकिन सच है। लेकिन इस बार ब्रिटेन में ताजपोशी के वक्त कोहिनूर जड़ा क्राउन नहीं पहनेगी। उनका यह कदम भारत को नागवार गुजर सकता है। उनके लिए सौ साल से भी ज़्यादा पुराना क्राउन रिपेयर करवाया जा रहा है। वहीं चीन भी ब्रिटेन को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा है। आखिर क्या ये पूरा माजरा जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों, एक समय था कि ब्रिटेन के बारे में कहा जाता था कि ब्रिटेन का साम्राज्य इतना बड़ा है कि यहाँ का भी सूरज नहीं डूबता, क्योंकि दुनिया के लगभग हर कोने में ब्रिटेन की उस वक्त मौजूद हुआ करते थे। पर अब वक्त बदल गया है। भारत को सदियों तक अपना गुलाम बनाए रखने वाले ब्रिटेन की सत्ता इस समय एक भारतवंशी के हाथों में है। जी आपको याद होगा ये समय भारत के प्रधानमंत्री और ऋषि सुनक, जो कि एक भारतवंशी, इसके अलावा ब्रिटेन को अपनी इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए भारत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ऐसे में जब ब्रिटेन के महाराज की ताजपोशी के बात आई तो भारत ने भी जता दिया कि अब दिन बदल चुके हैं, अब भारत वो भारत नहीं रहा जिस ब्रिटेन ने कभी हुकूमत की थी। इसलिए आपको डिटेल में पूरी बात बताते हैं। खबर यह है कि ब्रिटेन की नई रानी यानी किंग चार्ल्स टेक की पत्नी कैमिला ताजपोशी के दौरान हुई एलिजाबेथ का कोहिनूर जरा ताज इस बार नहीं पहने। बकिंघम पैलेस ने इसका ऐलान कर दिया है और इसकी वजह है भारत के साथ संबंध बिगड़ने का, क्योंकि जब ब्रिटेन ने 6 मई को होने वाली ताजपोशी के लिए भारत के प्रेसिडेंट को इनवाइट किया तो भारत ने कह दिया कि प्रेसिडेंट तो इस समय काफ़ी बिजी है, हाँ हम अपने वाइस प्रेसिडेंट को ज़रूर आपके फंक्शन में भेज देंगे। लेकिन इसके साथ ही भारत ने एक और शर्त भी चिपका दी थी कि ब्रिटेन किसी भी कीमत पर कोहिनूर डायमंड वाले ताज को नहीं शो करेगा, वरना यहाँ उनके संबंध का टाइम ख़त्म हो सकता है। और आप जानते हैं इसके जवाब में ब्रिटेन की तरफ से क्या जवाब आया, हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे भारत और ब्रिटेन दोनों देशों के संबंध खराब हो। शायद यही कारण है कि ब्रिटेन ने अपनी सदियों पुरानी परंपरा को तोड़ते हुए नई ताज की जगह पुराने ताज के इस्तेमाल करने का फैसला लिया। इस फैसले के बाद कैमिला के लिए पुराना क्राउन तैयार करवाया जा रहा है। ब्रिटेन के इतिहास में पहली बार शाही इंपीरियल स्टेट की जगह एक पुराने ताज को कुछ बदलावों के साथ फिर से इस्तेमाल किया जाएगा। इस ताज में क्वीन एलिजाबेथ श्रद्धांजलि देने के लिए उनके कलिनन थ्री, कलिनन फोर और फाइव डायमंड को जोड़ा गया है। ये ताज 100 साल से ज़्यादा पुराना है और 1911 में पहली बार क्वीन मारी ने ही इसे पहना था। लेकिन खास बात यह है कि इस समय भारत को लेकर ब्रिटेन कितना कॉन्शियस है, कितना कंसर्न है कि उसने भारत से अपने संबंध बनाए रखने के लिए अपनी पुरानी से पुरानी परंपरा को कुछ चेंज कर डाला, क्योंकि एक बार फिर से कोहिनूर मुद्दा काफ़ी तूल पकड़ता नजर आ रहा है। भारत मांग कर रहा है कि ब्रिटेन को उसे कोहिनूर वापस कर देना चाहिए, जबकि ब्रिटेन के एक पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा कि अगर हम चाहे तो भी ऐसा नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हमने ऐसा किया तो फिर हम दूसरे देशों से लाए गए सामान भी हमें लौटाने पड़ेंगे और ऐसा हुआ तो हमारा म्यूजियम खाली हो जाएगा। यानी कि दबे शब्दों में ही सही, पर वो इस बात को मानते हैं कि उनके म्यूजियम में जो कीमती सामान है वो सब दूसरे देशों से चुराया हुआ है, हथियारा हुआ है। महारानी के ताज में दुनिया के कई बेशकीमती जवाहरात जड़े हुए हैं, जिनमें कोहिनूर और अफ्रीका का हीरा ग्रेट स्टार ऑफ अफ्रीका शामिल है, जिसकी कीमत करीब फोर्टीन ट्रिलियन रखी गई है। भारत ने ब्रिटेन के सामने कई बार कोहिनूर हीरे पर अपनी कानूनी हक होने का दावा किया है। भारत की तरह अफ्रीका ने भी कई बार ब्रिटेन के शाही ताज में जोड़े अपने बेशकीमती हीरे को लौटाने की मांग की है, इसलिए ब्रिटेन चाहकर भी भारत को कोहिनूर नहीं लौटा सकता। कोहिनूर के बारे में कहा जाता है कि साल 1849 में जब अंग्रेज़ों ने पंजाब पर कब्जा किया तो इस हीरे को ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को सौंप दिया गया था। बाद में इसे और कई हीरो के साथ ब्रिटेन के शाही ताज में लगा दिया गया था। भारत के अलावा पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान भी इस हीरे पर अपना दावा ठोक चुके हैं, लेकिन इन सब में भारत का दावा सबसे मजबूत है। इसलिए तो कह रहे हैं कि हर किसी का दिन आता है। पहले ब्रिटेन का वक्त था और आज भारत का वक्त है। वैसे आपकी जानकारी बता दें कि ब्रिटेन में 6 मई को होने वाली ताजपोशी में समारोह बांग्लादेश के प्रेसिडेंट शेख हसीना और श्रीलंका के प्रेसिडेंट रानी विक्रमसिंघे भी आ रहे हैं। वही बात भारत की, तो भारत की तरफ से हमारे वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ इसमें भाग लेने वाले हैं। आज से सत्तर साल पहले क्वीन एलिजाबेथ टू ने राजगद्दी संभाली थी, तब भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उस समारोह को अटेंड किया। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं एक नई नॉलेज वाली वीडियो के साथ।